नमस्कार YouTube channel N universe study में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे HTET परीक्षा PRT लेवल वन जो 24 DECEMBER 2017 को इवनिंग शिफ्ट में आयोजित हुई और इस परीक्षा में हरियाणा राज्य जीके से संबंधित पूछे गए प्रश्नों को डिटेल में डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं पहला प्रश्न, फल्गु मेले का आयोजन होता है ऑप्शन बी कैथल में। कैथल जिले के गांव फरल में फल्गु तीर्थ स्थित है और यह तीर्थ पूरे देश भर में काफ़ी प्रसिद्ध है। और यहाँ पर श्राद्ध कर्म के लिए फल्गु तीर्थ के विषय में महाभारत के ग्यारहवें पर्व में विस्तार से चर्चा है। और यहाँ लिखा है कि फल्गु तीर्थ में स्नान करके जो मनुष्य श्राद्ध में भगवान गदाधर का दर्शन करता है वह पितृ ऋण से विमुक्त हो जाता है। कुरुक्षेत्र के सात वनों की श्रृंखला में एक वन है फलकी वन, और इस वन में फल्गु ऋषि ने तपस्या की थी और फल्गु ऋषि के तप के कारण यह धरती इतनी पवित्र है। फल्गु ऋषि से संबंधित होने के कारण यह तीर्थ फल्गु तीर्थ के नाम से विख्यात है और प्रसिद्ध तीर्थ पर अनेक सुंदर मंदिर हैं। यहाँ सरोवर के घाट के पास अष्टकोण आधार पर निर्मित सत्रहवीं शताब्दी की मुगल शैली में बना शिव मंदिर है जो लगभग तीस फुट ऊंचा है। घाट के पास एक प्राचीन वट वृक्ष है जिसे लोग श्रद्धा की दृष्टि से देखते हैं। यहीं पर राधा कृष्ण का मंदिर भी है जो नागर शैली में बना हुआ है और यहाँ पितृपक्ष की सोमवती अमावस्या को विशाल मेले का आयोजन होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर स्मार्ट शहर परियोजना हेतु चुना गया? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी करनाल। 23 जून 2017 को national workshop urban transformation New Delhi में उस समय के केंद्रीय शहरी विकास मंत्री और वर्तमान में भारत के तेरहवें उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने स्मार्ट मिशन की तीसरी लिस्ट जारी की, जिसमें देश के 18 राज्यों के 30 शहरों को शामिल किया गया और इस लिस्ट में केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम पहले नंबर पर और करनाल बारहवें नंबर पर जगह बनाने में कामयाब रहे। इन 30 शहरों पर सत्तावन हजार तीन सौ तिरानवे करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। आगामी पाँच वर्षों में करनाल को आधुनिक शहर बनाने के लिए बारह सौ ग्यारह बारह सौ ग्यारह दशमलव जीरो चार करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा और यह देश के शहरों को स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित करने के लिए अहम कदम होगा। स्मार्ट सिटी मिशन के तहत नब्बे शहरों की पहली सूची 25 जून 2015 को जारी की गई थी, जिसमें हरियाणा राज्य के दो जिले करनाल और फरीदाबाद जगह बनाने में सफल रहे थे। अगला प्रश्न है, हरियाणा की सबसे ऊंची चोटी है। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए करो चोटी है। पंचकुला से 30 किलोमीटर की दूरी पर स्थित हरियाणा की सबसे ऊंची मोरनी पहाड़ियां हैं, जो शिवालिक श्रेणियों की उच्च शिवालिक श्रेणियों में आती हैं, जिनकी ऊंचाई 600 मीटर से अधिक है। और इसकी ऊंचाई समुद्र तल से 1514 मीटर है और यह मोरनी पहाड़ियों की सर्वोच्च ऊंची चोटी है। हरियाणा भारत का एक ऐसा राज्य है जिसकी सीमाएं न तो सागर तट को स्पर्श करती हैं और न ही किसी अंतर्राष्ट्रीय सीमा को। हरियाणा में शिवालिक पहाड़ियों का विस्तार राज्य के उत्तरी पूर्वी भाग में है और इस भाग में मुख्य रूप से अंबाला, पंचकुला, यमुनानगर के उत्तरी भाग, उत्तर पूर्वी भाग आते हैं। अगला प्रश्न है, कलेसर राष्ट्रीय उद्यान अवस्थित है ऑप्शन डी यमुनानगर जिले में। यह राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा के पूर्वी भाग में अवस्थित है और यह उद्यान लाल जंगली मुर्गों के लिए प्रसिद्ध है। दिसंबर 2003 में इसे राष्ट्रीय पार्क घोषित किया गया। हरियाणा में दो राष्ट्रीय उद्यान हैं। दूसरा सुल्तानपुर पक्षी विहार, जो राजधानी दिल्ली से मात्र 46 किलोमीटर दूर गुरुग्राम फर्रुखनगर सड़क मार्ग पर स्थित है और इस पक्षी विहार की खोज का श्रेय पीटर जैक्सन नामक एक पक्षी प्रेमी को जाता है और इसे वर्ष उन्नीस सौ नवासी में राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया था। अगला प्रश्न है, पुरातात्विक स्थल मिथाथल है ऑप्शन सी भिवानी जिले में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित नहीं है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी सर छोटूराम। सदरुद्दीन, यह इनका संबंध मेवात क्षेत्र से था। राव तुलाराम और गोपाल देव दोनों भाई थे जिनका संबंध अहिरवाल क्षेत्र से था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में सर छोटूराम का जन्म 24 नवंबर अठारह सौ इक्यासी को हुआ था गढ़ी सांपला में। वर्तमान में हरियाणा सरकार ने गढ़ी सांपला का नाम बदलकर इन्हीं के नाम पर चौधरी चौधरी छोटूराम नगर रखा है। चौधरी छोटूराम एक छोटे से कद के व्यक्ति थे जिनका व्यक्तित्व बहुत बड़ा था। वे दीन दुखियों, गरीबों के बंधु, रहबरे आजम, अंग्रेजी हुकूमत के लिए सर तो किसानों के लिए चौधरी चौधरी छोटूराम मसीहा थे। एक समय ऐसा आ गया जब छोटूराम की पढ़ाई के आगे के रास्ते बंद नजर आ रहे थे, लेकिन सेठ छज्जू राम से अचानक रेल में हुई मुलाकात इनके लिए बहुत फायदेमंद रही, क्योंकि इसी मुलाकात में ये अपनी आर्थिक परेशानी उनके सामने रख पाए और सेठ छज्जू राम ने इनकी पढ़ाई का खर्च वहन करने का वचन दिया। इसके बाद तो इन्होंने सेंट स्टीफन कॉलेज के स्नातक और दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज से संस्कृत का ज्ञान लिया। इलाहाबाद से आगरा यूनिवर्सिटी से इन्होंने वर्ष 1912 में वकालत की पढ़ाई पूरी की और इसी बीच कुछ समय तक इन्होंने राजा रामपाल के यहाँ नौकरी भी की। हिंदू समाचार पत्र का इन्होंने संपादन किया और इन्होंने 1912 में जाट सभा का गठन किया। 7 सितंबर 1913 में जाट स्कूल की स्थापना की। 1916 में जाट गजट नाम का क्रांतिकारी अखबार शुरू किया, जो हरियाणा राज्य का सबसे पुराना अखबार है। भाखड़ा बांध को सिरे चढ़ाने का श्रेय भी इन्हीं को जाता है। पहले सतलुज के पानी का अधिकार बिलासपुर के राजा का था। हरियाणा के महान सपूत ने बिलासपुर के राजा के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए और भाखड़ा बांध का प्रस्ताव रखा, जिससे भाखड़ा पर बांध बनाकर सतलुज का पानी हरियाणा को दिया जाने लगा। सन 1924 से 1945 तक पंजाब की राजनीति के अकेले सूर्य रहे। उन्नीस सौ सैंतीस में इनको सर की उपाधि से सम्मानित किया गया। चौधरी छोटू राम का 9 जनवरी 1945 को तिरसठ वर्ष की आयु में निधन हुआ। अगला प्रश्न है, हरियाणा की तेरहवीं विधानसभा के अध्यक्ष हैं। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी कंवरपाल। संतोष यादव हरियाणा विधानसभा के उपाध्यक्ष हैं। अभय सिंह चौटाला हरियाणा विधानसभा में विपक्ष के नेता हैं जो ऐलनाबाद से विधायक हैं। कंवरपाल विधानसभा अध्यक्ष जगाधरी से विधायक हैं। संतोष यादव अटेली से विधायक हैं। मनोहर लाल खट्टर हरियाणा के वर्तमान मुख्यमंत्री करनाल से विधायक हैं। अगला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा में लिंगानुपात प्रत्येक 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या है। ऑप्शन सी आठ सौ उन्यासी। 2011 में भारत की पंद्रहवीं और हरियाणा की पांचवीं जनगणना हुई थी। हरियाणा की पहली जनगणना वर्ष 1971 में हुई थी। 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा की कुल जनसंख्या दो करोड़ तिरपन लाख इक्यावन हजार चार सौ बासठ थी। अगर 2001 में बात करें तो हरियाणा की जनसंख्या दो करोड़ ग्यारह लाख चौवालीस हजार पाँच सौ चौंसठ थी। तो इस प्रकार 2001 से 2011 के बीच हरियाणा राज्य की जनसंख्या में 19.90% की वृद्धि हुई, जबकि भारत की दशकीय वृद्धि दर 17.7% रही। हरियाणा राज्य की कुल जनसंख्या भारत की कुल जनसंख्या का लगभग 2.09% है। हरियाणा प्रदेश का अगर जनसंख्या घनत्व की बात करें तो 573 है, जबकि संपूर्ण भारत का 382 है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला फरीदाबाद, सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला सिरसा। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला मेवात, सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला गुरुग्राम। सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला गुरुग्राम, सबसे कम साक्षरता वाला जिला मेवात। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला रेवाड़ी, सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला मेवात। सर्वाधिक स्त्री साक्षरता वाला जिला गुरुग्राम और सबसे कम स्त्री साक्षरता वाला जिला मेवात। सर्वाधिक जनसंख्या फरीदाबाद जिले की थी और सबसे कम जनसंख्या पंचकुला जिले की थी। अगला प्रश्न है, निवेशक सम्मेलन हैपनिंग हरियाणा 2016 का आयोजन किया गया था। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी गुरुग्राम में। गुरुग्राम में इसका आयोजन हुआ 7 से 8 मार्च 2016 को। इसका हरियाणा सरकार ने CII confederation of Indian industry की पार्टनरशिप के साथ इस समिट को आयोजित किया और इसका जो वेन्यू रहा वह होटल लीला एम्बियंस जो गुरुग्राम में है, इसमें यह समिट आयोजित हुई थी। और इस समिट का उद्देश्य विदेशों से निवेशकों को आकर्षित कर निवेश जुटाना था।
अगला प्रश्न है, उस युग्म को चुनिए जिसके दोनों ही खिलाड़ियों ने रियो ओलंपिक 2016 में भाग लिया हो। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, संदीप कुमार और इंद्रजीत सिंह। संदीप कुमार ये हरियाणा के महेंद्रगढ़ महेंद्रगढ़ जिले से संबंध रखते हैं और इन्होंने रियो ओलंपिक 2016 में 50 किलोमीटर रेस वॉकिंग में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। अगर इंद्रजीत की बात करें, इंद्रजीत का संबंध भिवानी जिले से है और इन्होंने रियो ओलंपिक 2016 में गोला फेंक में भाग लिया था। हरियाणा की अगर बात करें तो हरियाणा से एक पदक रियो ओलंपिक में आया था और पूरे भारत को रियो ओलंपिक 2016 में दो पदक हासिल हुए थे, एक रजत पदक और एक कांस्य पदक। रजत पदक को पीवी सिंधु ने बैडमिंटन में हासिल किया था और कांस्य पदक को हरियाणा की बेटी साक्षी मलिक ने हासिल किया था। साक्षी मलिक, जिसका जन्म 3 सितंबर उन्नीस सौ बानवे को मोखरा गांव तहसील महम जिला रोहतक में हुआ था। इनके पिता सुखबीर मलिक डीटीसी बस कंडक्टर, माता सुदेश मलिक आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं। इनकी उपलब्धि यह है कि ओलंपिक में पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला पहलवान बनी। इन्होंने अट्ठावन किलोग्राम श्रेणी में फ्री स्टाइल कुश्ती में कांस्य पदक जीता और 24 अगस्त 2016 को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आंदोलन अभियान की इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान 22 जनवरी 2015 को हरियाणा के पानीपत में इसकी शुरुआत की भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। 2016 में इनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया। एमडीयू यूनिवर्सिटी ने इनको स्पोर्ट्स डायरेक्टर नियुक्त किया और महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी की स्थापना वर्ष 1976 में हुई। और 2016 में रियो ओलंपिक ब्राजील के रियो डी जनेरियो में हुआ और 2020 का ओलंपिक जापान की राजधानी टोक्यो में 24 जुलाई से 9 अगस्त 2020 तक इसको आयोजित किया जाएगा। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और एन यूनिवर्स स्टडी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।